नमस्कार, मैं हो ससी, आए जार्खन की टॉप 25 पर मुख खबर जानते हैं नमस्कार, मैं हो जार्खन की टॉप साथ इसके साथ रांची, नगर निगम शेथर के वाड में भी सीवीर काउजन की जाएगा बता दे आपकी योईना आपकी सरकार आपके द्वार कारकरम अंतरगत पंचायत अस्तर पर सिवीर के आवेजन कर राई सरकार के लोग कलियन कारी योईनावों का आम जनों के बीच ब्यापक पर चार पर सार कर सीवीर में ही योजिनाव का अधिका अधिक लाव आम जनों को दिया जाएगा ताकि कोई भी ब्यक्ति योजिना के लाव से वन चितना रहे बता दे राज्य भर में आपकी योजिनाव की सरकार आपके द्वार कारकरम का दूसरा चरन सुरू हो रहा है पहले चरण में करीबे कईश लाख आवेदन आये लाखों आवेदनों का निप्टारा हुआ तथा अन्य परकिरियाधिन है जार्खन में मंगलवार से खुल जाएगी सरकारी दफ्तर दिपावली व छठ पुजा के अवकाज के बाद जार्खन हाई कोट समेत तमाम सरकारी कर्याले मंगलवार को खुल जाएंगे बिधान सबा सचीवाले जार्खन सचीवाले व अन्य दफ्तर मंगलवार से कैम्प करने लगेंगे दूसरी ओर सिविल कोट दुरगा पुजा दिपावली के बाद मंगलवार को खुल रहा है सिविल कोट में 1 से 31 अक्टूबर तक वार्षिक अवकास था हलाकि इस दौरान वोकेशनल कोट में जमाना त्याजका वा अग्रिम जमाना त्याजका के साथ अत्यंत आवसक मामलों को सुनवाई की गई बता दे शकूली सिख्षा विम सकश्रता विभाग के पतादिकारी एक बार फिर समागर सिख्षा अवियान तता पीएम पॉस्तर न्योजना का स्वन्यो की निय्रिक्चन करेंगे विभाग के सचीव के रभीकुमार ने इसके लिए विभाग के अला जार्खन, सिक्षा, पर्योजना, परिशत के पतादिकारियों को जिला अवांटिद करते हुए या जिमिवारी सोपी है जार्खन में 25 या 996 सिक्षको की नियुक्ती जैसेसी ने सुरू की पर किरिया जार्खन में सिक्षक नियुक्ती की कवायत तेज हो गई है, सहायक सिक्षको की या नियुक्ती जार्खन के प्रात्मिक इम उच्छ प्रात्मिक विद्यालों में होगी, इन सिक्षको को सहायक अचार्य पद नाम दिया गया है चंद रोज पहले मुख्य मंत्री हमन्सुरे ने कहा था कि जहरकन में 50 सेर सिस्कों की बाहली होगी कैबिनेट से मंजूरी के बाद अब सरकार ने सिस्कों की बाहली पर किलिया सुरू कर दिया बता दे पहले चंड में 29 सेर 175 पदो पर सिग्र नियुक्ति होगी सभी जीलो से आरक्षन रोश्टर किलियर होने के बाद इस पर कार्मिक विभाग से स्कृट्री मिलने के साथ नियुक्ति के अनुशन सा जारकन करमचैरी चैन आयोक को भेज़ने की है रांची हिंसा में हिमंत सरकार कट घरे में भाजपास निलंबीत नेत्री नूपूर सर्माय की विवाजित टिपनी के बाद 10 जुन्द 2022 को रांची में भड़के उपद्रवा हिंसा मामले की उच अस्तरिय जांच पूरी तरह ठपड़ी हुई है उत्पाद विभाग के सची वा मिताब, कौसल वा, एडजी, अभियान, संजय, आनंद, राव, लाटकर की दो सरसी टीम को उच अस्तरिय जांच की दिमेदारी मिली थी बताद टीम को जांच में लंबा वक्त लगा है, राज सरकार ने जो समय निधारित किया था, उस निधारित समय में जांच पूरी नहीं हो सकी है इसके बाद जांज टीम ने राज सरकार से दो महिने का वक्त मांगा था वक्त मांगे हुए दो महिने हो गए लेकि जांज समीति को सरकार से अधी बिस्तार नहीं मिला है जारखंड के मंटू ने ड्रीम 11 पर जीते एक डो रूपए चारखंड में लाते हार जिला के हेरहंज प्रखंड मुख्याले स्थीत पूरनी हेरहंज निवासी किसोरी साव के पूत्र मंटू परसाद ने ड्रीम 11 में एक क्लो रुपए जीते हैं इसके बाद उसके घर में खुसी का महौल है चारो और से मंटू परसाद को बढ़ाया मिल रही है बता दे मंटू के पिता किसोरी साव ने बताया है कि उन्हें इस खेल के बारे में कोई जनकारी नहीं था उनका बेटा बिये तक पढ़ा है उसने ही यह रासी जीती है किसोरी साव बताते हैं कि घर किसी थी बहुत अची नहीं थी फिर भी बच्चो को किसी तरह जे पढ़ाया मंटू परसाद ने बिये तक की पढ़ाय की छट में वह घर आया था रविवार को साम में गाओं के कोछ लोगों ने बताया कि मंटू ने ड्रीम 11 में एक क्लो रुपे जीते हैं मुझे तो विश्वासी नहीं हुआ खुद बेटे से पूछा तो उसने भी बताया कि उसने इतनी बड़ी रासी जीत ली है चाटी मया ने हमारे परिवार को खोशी दी है हम सब की सुन ली है जारखन के सिक्षको का पारा गरम सरकार के खिलाब छड़ी जंग अखिल जार्खन प्रात्मिक सिक्षक संग के अवाहन पर 4 सुत्रिमां को लेकर प्रात्मिक सिक्षक 4 नौंबर से अपना अंदोलन सुरू करेंगे सिक्षको ने इसकी तियारी सुरू कर दिया है आंदोलन को सफल बनाने के लिए सिख्षको द्वारा परखंड जीला और प्रमंडलवार सगन जनसंपर्क अभियान पूरे परदेश बर चलाया जा रहा है साथ ही पोस्टर बैनर, मोटरसाइकल, स्टीकर के माध्यम से सिखो के बीच आंदोलन का परचार परसार भी किया जा रहा है बता दें आंदोलन के पहले चलन में सिख्षक चार एवं पांच नॉमबर को कला भी लला करकार करेंगे वहीं साथ से बारह नॉमबर को अस्थाने जनपरती निदियों को मांगो से समधित ग्यापन सोपेंगे संग के अध्यक्ष 24 के अनुसार पहले चलन के आंदोलन के बाद भी उनकी मांग पर करवाई नहीं हुई उन्होंने जमसेदपूर के टाटा मेन होस्पीटल के इंटेसिव केयर यूनिट में सोमवार की रात साड़े दस बज़े अमतिम सास ली उनके नेधन पर टाटा वरकर यूनियन के नेतावों ने सोक बगत किया है बतादे डाक्टर जेजे इरानी लंबे अर्शे सेवा बिमार चल रहे थे पिछले दिनों उन्हें जमसेद पूरिशी टाटा मेन होस्पीटल के आईसिव में एडमिट कराया गया था भारत में आठ नॉमबर को लगेगा चंद्रगरहन वर्ष 2022 सुर्य गरहन और चंद्रगरहन दोनों के लिए याद किया जाएगा बतादे इस वर्ष पहला चंद्रगरहन 16 मैं 2022 को लगा था अब दूसरी बार चंद्रगरहन मंगल वर 8 नॉमबर 2022 को लगेगा वर्ष 2022 का दूसरा और आखरी चंद्रगरहन भारत में साम 5 बचकर 32 मिट से प्राराम होगा और रात को 7 बचकर 27 मिट पर समाप्त होगा बतादे पिछली बार 16 मैं 2022 को जो पहला चंद्रगरहन लगा था हुआ प्राता 8 बचकर 69 मिट से प्राता 10 बचकर 33 मिट तक लगा था यानि कूल एग घंटा 64 मिट का चंद्रगरहन था इस तरह देखा जाए तो इस बार 8 नॉमबर 2022 को लगने वाला चंद्रगरहन पुर्व की तुनला में 31 मिट अधिक लग रहा हुए पुलिस पर हमले की जोजना बना रहे मवादियों के बंकर धवस्त जारखन के लाते हर जीला में इसीत बुढ़ा पहार पर चलाए गए बिसेस अभ्यान अक्टोपस के तह सुरक्षा बलों को बड़ी सफलता मिली है पहार से बलों ने हथियारों का जाखिरा बरामत किया है इन हथियारों में पुलिस से लूटे गए 18 हथियार समेट 303 LMG राइफल SLR राइफल करबाइन इंसास समेट भारी मात्रा में गोली हुआ बरामत किये गा है सो मुहार को न्यू पुलिस लाइन में प्रेस वारता आयुजित कर डियाई जी राज कुमार लकडा ने यह जनकारी दी है उन्होंने बताया है कि लाते हर के पुलिस अधिक्षा को गुपत सुचना मिली थी कि मवादी बुटा पाहाड के आसपस भ्रहमन की योईना बना रहे है यह भी खबर थी कि मवादी बंकरों में छिपकर रखे गए गोला बारूत की मदल से सुरक्षा बालो को नुकसान पहुचाना चाहते है नवंबर और दिसंबर में साधी के नव सुभ महूर्त दिपावली और छठ पुजा के साथ ही सभी बड़े तेवार अब संपन हो चुके है हिंदी कलेंडर का नुसार या कार्तिक का महीना है मने आता है कि इस महीने की एकाजसी तिथी को विशनु भगवान चार माह के बाद योग निंद्रा से जाग जाते है इसके बाद साधी बिवा समेत सभी परकार के सुभ मांगली कारे प्रारंब हो जाते है धर्मिक मने आता हुक अनुसार याजसी को देवठनी या काजसी कहा जाता है इस्तिती से लोग साधी बिवा और अन्य सुभ काम करने लगते है इस वर्ष 2012 को देवठनी याजसी सुक्रवार 4 नुवंबर को है इसके ठीक अगले दिन सनिवार पांच नौबर को तूलसी बिवा का आयोजन होगा बीरसा मुंडा रांची एरपोट पर लगेज जाच की नई बेवस्था बीरसा मुंडा रांची एरपोट से यातरा करने वाले यातरियों के लिए ये कची खबर है सिर्फ Bureau of Civil Aviation Security की अनुमति की जरूरत है इसका इंतजार एरपोट प्रवंधक कर रहा है इस नई बेवस्था के लागू होने से यातरियों के समय की बचत होगी इस नई बेवस्था के लागू होते ही समाज जाच कराने के लिए यातरियों को काफी पहले रांची अरपोट पर नहीं आना पड़ेगा यातरियों की सुधा को देखते हुए अरपोट अथरुटी ने मेटरों की तरज पर बीसा मुंड़ा यारपोट रांची पर भी स्क्रीनिंग की नई बेवस्था लागू करने का निनलिया है तूलसी पहुधा का जन्म और बीवाह मनाया जा रहा पांच को तूलसी बीवा इस वर्स सन्निवार 5 नॉमबर 2022 को मनाया जागा हिंदु धर्में तूलसी का पहुधा बेहत पवित्र मना जाता है हर साल हिंदु समुधा के लोग कार्तिक सुक्ल एकाज़सी को तूलसी बीवा का जन्म करते है इस तूलसी बीवा को लेकर हिंदु धर्म गरंथों में कई कहानिया प्रचली था इन्ही कहानियों को याद करते हुए आपर मनाया जाता है बता दे पहली कहानिया है कि विश्णु भागवान ने बिरिंदा से चल किया था बिरिंदा ने इस चल के बाद अपने पती के बियोग में भागवान विश्णु को सराप दे दिया था कहा था कि आपने मेरे साथ छल किया है तब आपकी पतनी का भी कोई छल करके साथ अफरण करेगा इतना ही नहीं आपको भी अपनी पतनी के बियोग में दुख साना होगा प्रसो के दोरान नौजात का दोनों हाथ टूटा डॉक्टर ने बताया तक नहीं जार्खन के सरकारी अस्पतालों का हाल बहुत ही बुरा है लापरवाही की रोज रोज नई घटना है यहां सामने आ रही है बताजे ताजा मामला राजधानी राज़ी के सदर अस्पताल का है जहां डाक्टरों की बड़ी लापरवाही देखने को मिली है जिसमें प्रसव के दुरान एक नौजात के दोनों हाथ तुट गए जिसका इलाज किया गया हलाकि नौजात बच्ची का हाथ जुट गया है लेकिन अभी भी बच्ची को लेकर उसकी माता मांसिक रूप से काफी परिशान है बच्ची को जन में देने वाली मा मनिसा पाठ करने डौक्टर परलापरवाही का आरूप लगाया है प्रसूता ने कहा है कि हड़ी का इलाज कर रहे डौक्टर ने भी समय पर इलाज नहीं किया उन्होंने कहा कि डॉक्टर बोले उनके पास इलाज के लिए अगर दोबारा आई तो 5-6 रुपे फीस भी लगेगा पूलिस जवान गुरूप के द्वारा निसुल्क पुस्तकाले और कोचिंग सेंटर खुला पूलिस जवान गुरूप द्वारा निसुल्क पुस्तकाले और कोचिंग सेंटर खुला मुख्याती थी अजित कुमार अधिकारी सहाया कमांडेट CRPF न बताया है कि पुस्तकाले तमार बिधान सभाचेतर के सभी जवानों द्वारा सहजोग कर अस्थापित किया जा रहा है पुस्तकाले में परतियोगी परिक्षा है तु सभी परकार के पुस्तके रखी जाएगी उन्होंने बताया है कि छात्र पुस्तकालाई आकर भी त्यारी कर सकते हाँ वहीं एक सब्ता के लिए पुस्तक घर पर ले जाकर भी पढ़ाई कर सकते हाँ नक्सल इलाकों में CRPF ने निकाली साइकल रैली संपुर्ण भारत को एक सुत्र में पिरोने वाले लह पुरुस सरदार वलव भाई पटेल की जनती पर 94 बटालियन द्वारा तीन दिनों तक लाकातार कारकरम का आयोजन किया गया सुमवार को आमतिम दिन आयोजित साइकल रैली केंद्रिय रिजर पूलिस वल मुख्याला है तजना एस्पोर्ट कमपलेक्स से सुरू होकर माहिल गाना लोया होते हुए वापस CRPF 94 बटालियन मुख्याला है पहुची अरजुन मुंडा पहुचे ग्राम परधान के घार खुंटी के सांसद और केंद्रिय मंत्री अरजुन मुंडा सोमवार को तमाल परखंड के लोहडी गाव के ग्राम परधान असोक सिंग मुंडा के परिजनों से मिलने पहुचे उन्होंने परिजनों को संतावना दी और हर संबह मदद का स्वासन दिया ग्याथों की ग्राम प्रधान असोक सिंग मुंडा के हत्या बुद्धवार की रात अग्याता प्राध्यों ने लाठी से पिट-पिट कर कर दी थी रन फोर युनिटी में दोड़ी खुटी जिला स्थर पर रन फोर युनिटी का सुभारम केंद्रिय मंति जन जातिये कार्य मंत्रा लाए भारत सरकार अरजुन मुंडा उपायुक्त ससी रंजन पुलिस अधिक छक अमन कुमार उबिकास आयुक्त नितिस कुमार के द्वारा बीरसा कॉलेज खुटी स्टेडियम में किया गया पेट्रोल पंप लूट की युजना को पुलिस ने किया नकाम छट महापरवत 22 की राध पुलिस ने बेडो पेट्रोल पंप की लूट की युजना बना रहे एक योग गिरफतार किया है जबकि उसके साथ ही भागने में सफल रहे पकड़े गए अपराधी के नाम सूरज उरां बताया जा रहा है अपराधी के पास एक देशी काटा, दो जीनता, कार्तूस्त और एक बाइक ब्रामत हुई है गरामीन SP 97 आलम को सुचना मिली थी कि कुछ अपराधी पेट्रोल पंप के पास इकाठा हो रहे है सुचना देने वाले ने पूलिस को बताया है कि हो सकता है कि अपराधी पेट्रोल पंप को लूट का निशाना बना रह सकते है सुचना पर तुरहंत बेड़ो पूलिस पहुँचिया और एक अपराधी को दबोच लिया हाई स्कूल सिक्षक नियुक्ति 2016 के लटकने गया सार हाई स्कूल सिक्षक नियुक्ति 2016 मामले में प्रार्थी सोनी कुमारी द्वारा सुप्रीम कोट में दाखिल आउमनावाद पर सुनवाई 18 नॉमबर को होगी सोनी कुमारी की ओर से अमन्ना वाद दाकिल करने वाली अधिवक्तार ललित कुमार ने बताया है कि मेरिट पर अठारों को सुनवाई होगी उसके बाद आगे कोट पर निर्फर करता है कि या इस मामले में डारेक्शन देती है उन्होंने कहा है कि हमने आवेद्दन के माध्यम से नियालाई को जनकारी देने का पर्यास किया है कि दो अगस्त को दिये गए सुप्रीम कोट के ओरडर का जार्खन करमचरी चैन अयोग और आज सरकार की ओर से किस तरह से अवहलना किया जा रहा है रांची में महिला से चैन शिंताई कर अपराधी फरा रायधानी रांची के कोटवाली थाना छेतरे के कि सोरगंज देवी मंडप रोड में पूजा कर लोट रही एक महिला से बाइक सवार अपराधी ने चैन शिंताई कर ली है गटना सोमवार सूबह की है, इस समध में पीडित महिला सरीता देवी ने कोतवाली थाना में प्राथ्मी की दर्च कराई है, सरीता देवी कुमाध टोली के रहने वाली है, वो सोमवार की सूबह छट गट से लोड़कर पूजा करने के लिए मंदिर जा रही थी, इसी दोरान देवी मंडप रोड पर बाइक स्वार अपरादी पहुंचे और उनके गले से सोने की चैन छीन कर फ्रैर होगा है। राइफल समेत 18 हत्यारों के अलावा 200 से अधिक इंप्रोवाइजड एक्स प्लोसिव बरामत किये गए। यह हत्यार पुलिस से लूटे गए थे यह बंका राइधानी राची से करेब 180 किलो मिटर दूर है। लेकिन पिछले दिनों वा एक्सिडेंट में बोरी तरह घायल हो गई। जूली अपने भाई और एथलिट राहूल कुमार के साथ प्रैक्टिस करने मैदान जा रही थी। इसी दोरान उनकी बाईक दुरगाटना ग्रस्थ हो गई और जूली महत तो दुरगाटना का सिकार हुई। बता दे घायल होने के बाद जूली को धनबाद मेटकल कॉलिज में भरती कराया गया लेकिन उनकी स्थिती में सुधार नहीं होता देख डॉक्टर ने बेतर इलाज के लिए बोकारो जनर अस्पताल रेफर कर दिया। बोकारो पहुचने के बाद भी उनकी स्थिती में सुधार नहीं होई तो डॉक्टर ने बेतर इलाज के लिए रेफर कर दिया। पहुचित कर दिया है। वितादे चट वर्ती की मौत के बाद उनके घर में चट परो की खुशी का महल गम में बदल गया। लोहरदग्गा के मनोकामना मंदीर पर चड़ा युवक। पर एक युवक चड़ गया और हो थोड़ा से गुबंद को तोड़ने लगा। आसपास के लोगों ने उसे ऐसा करता देखा। तो माना किया। देखते ही देखते लोगों की भीड़ वहां जम गई। उसके बाद पर सासन को सुचना दी गई। MBA की तयारी के लिए 8 को टेस्ट, XLRE MBA PGDM परवेस के लिए राष्ट्रिय अस्तर की योगता परिक्षा जेवियर एप्टिटूट टेस्ट 73 वर्सों से आउजित कर रहा है। जेट भारत में MBA PGDM परवेस के लिए सबसे पुरानी और दूसरी सबसे बड़ी परिक्षाओं में से एक है। XIM भोने स्वार, XLSS और 8 अनसंस्ता सामिल हैं। इस वर्स से XLRE के BM कोर्स में जम सेथ पूर में 180 से 240 और दिली में 120 से 180 सीटे बढ़ा दी गई है। इस साल से जेट परिक्षाओं दो पर दो बएस से साम पांच बज कर दस मेर तक आउजित की जाएगी। धन्यवाद।